अंबर फैक्टरी में हुई चोरी का पुलिस ने खुलासा कर 24 घंटे के अंदर आरोपियों को गिरफतार कर लिया है। घड़ना का खुलासा करने वाली टीम की मुस्तैदी को देखकर एसेसपी ने दस हजार रुपे की इनामी राशी दिये जाने की घोशना जी। देहरादून के सेला कोई छेतर में इस्थित अंबर फैक्टरी में चोरी हुई थी। इस चोरी के मामले की जांच में चुटी पुलिस ने 24 घंटे के अंदर 6 आरोपियों को गरफतार कर फैक्टरी से चोरी के सामान को भी बरामत कर लिया है। मामले की जानकरी देते हुए एससपी दलीप सिंग कुमर ने बताया कि चोरी में शामिल सर्वेश, महेश, राजा, आमिर और इमरान और इक्राम को गरफतार कर लिया है। पूश्टाच में आरोपियों ने बताया कि वह साहसपूर में कबाली की दुकान चलाते हैं और फैक्टरी से चोरी की गए सामान को भी बेशने के खिराखने थे। लेकिन इससे पहले ही पुरिस में सभी आरोपियों को गरफतार कर लिया। वहीं एससपी ने घटना का खुलासा करने वाली पुरिस टीम को दस अजाद रुपे का पुरुषकार दी जाने की गोश्टाच किया। सोला माई को के रातरी को मसुरी में भुषण के लखान आया वहां से चुरी में थी। और उसमें लोग लोग तेड़ लाग पक्या चुरी में थी। मसुरी पुरिस ने बहुत अफ़िश्टिवरी और बहुत प्रॉफिस्वर तरीके से सेचले पुटे उस्तास किया गया तो उसमें फिर एक मुझी पकड़ा गया तिको सुर्तामी थी एक फुत्र मेराज उदीम के मुझब को नगट रहने वाला है लेकिन यहां भुचर ठा इसके कबदे से एक लाग तरीक तीन सो रफ़िश्ट पर बना मत्य प्रदेश के महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश्ट से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहां द्वरा मुख्यमंत्री लारली बहना यूजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुचाई जाएगे यूजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुल को है यूजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं 255-2700-800 एवं वेबसाइड cmlaadlibehna.mp.gov.in पर राप्त की जा सकती है तक अलियू